तो गाइस आज के एनएक्सटी के शो के अंदर कुछ बड़ी चीज़ें हो गई क्योंकि मेन रोस्टर के सुपरस्टार्स आज एनएक्सटी पर होते हैं। तो गाइस आज के एनएक्सटी के बारे में कुछ मेन मेन पॉइंट्स के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो शो पर होता क्या है, हमें यहाँ पर से आज जो है शो के ऊपर हमें जो है मेन रोस्टर के बड़े बड़े सुपरस्टार्स दिखाई देते हैं। तो गाइस शो के ऊपर हमें एक बैक स्टेज सेगमेंट दिखाई देता है जहाँ पर गाइस अपने N X T U के चैंपियन टाइलर बेट होते हैं। एंड वो गाइस बात कर रहे होते हैं टैप से पीट डन से, यानी कि बुच से, एंड वो यहाँ पर बात कर रहे होते हैं। एंड तभी हमें गाइस गंथर भी वहाँ पर आते हुए दिखा देते हैं जो कि इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियन है। वो कहते हैं मैंने इस टाइटल को काफ़ी अच्छा रेलेवेंट किया था एंड अब टाइम आ चुका है तुम्हारे पास कि तुम इसके लेवल और बढ़ाओ और तुम हराओ ब्रॉन ब्रेकर को एंड टाइटल को यूनिफाई करो एंड एनएक्सटी यूरोप की ऐसी रेसलिंग को आगे बढ़ाओ। साथ ही में गाइस ब्रॉन ब्रेकर जो कि एनएक्सटी चैंपियन है उनके पास भी आते हैं चैम्पा। चैम्पा भी गाइस कहते हैं कि जो है तुम भी जो है चैंपियनशिप को यहाँ पर से अच्छे तरीके से यहाँ पर से यूनिफाई करो और ब्रॉन ब्रेकर जो है तुम टाइलर बेट को हराओ। साथ ही में गाइस हमें जो है यहाँ पर से जो एनएक्सटी यूके की सुपरस्टार है उनके सामने भी रिया रिप्ली आते हैं। रिया रिप्ली कहती है कि तुम यहाँ पर से जो है एनएक्सटी तुम्हारे पास एक बहुत बड़ा मौका है, इस संडे को तुम दोनों टाइटल लेके उससे यूनिफाई करो। एंड मैंने एनएक्सटी की विमेंस डिवीजन को भी बहुत आगे तक बढ़ाया है। साथ ही में गाइस यहाँ पर से मैंडी रोज़ के पास भी शेना बेसलर आती है। शेना बेसलर भी कहती है कि तुम्हारे पास अभी फ़िलहाल मौका है एंड तुम इस चैंपियनशिप को यूनिफाई करो। और यहाँ पर से ये भी हमें मैंडी रोज़ के साथ सेगमेंट दिखाई देता है। साथ ही में गाइस यहाँ पर से हमें जो है ब्रॉन ब्रेकर के पास फिन BALOR आते हुए दिखाई देते हैं। जी हाँ, फिन BALOR कहते हैं तुम अपोनेंट को अपने कभी भी कम मत आंको और एनएक्सटी के अंदर मैंने बहुत जो है बड़े बड़े मैचेस खेले एंड तुम्हारे पास अब एक बहुत बड़ा मौका एंड अपोनेंट्स को कम मत समझो एंड इस संडे को तुम ये टाइटल्स को यूनिफाई कर दो। और गाइस यहाँ पर से मैं इतना ही नहीं शो के ऊपर गाइस जो विमेंस चैंपियन है यानी कि विमेंस टैग टीम चैंपियन उनको Nikki Ash and Doudrop confront करती है एंड वो चैलेंज करती है उनके टैग टीम टाइटल्स के लिए। एंड गाइस ये मैच भी हो चुके हैं ऑफिशियल NXT worlds collide में guys Nikki Ash and Doudrop face करने वाली विमेंस टैग टीम चैंपियंस को। और शो के मेन इवेंट में गाइस होता है NXT North American champion अपने कैमरन कार्मेलो हेज का सेगमेंट। वो कहते हैं कि वो अपनी टाइटल को डिफेंड नहीं करने वाले यहाँ पर से वर्ल्ड्स कोलाइड में, लेकिन तभी रिकोशे का थीम सॉन्ग प्ले होता है एंड एनएक्सटी से रिकोशे आते हैं। रिकोशे गाइस स्मैकडाउन से रिकोशे आते हैं शो पर एंड रिकोशे उनको चैलेंज करते हैं। एंड गाइस यहाँ पर से वो चैलेंज करते हैं, अटैक करने की कोशिश करते हैं कार्मेलो हेज, लेकिन दोनों पे अटैक होता है एंड आखिर में नॉर्थ अमेरिकन चैंपियनशिप को रेस करते हैं रिकोशे। तो गाइस इनका मैच ऑफिशियल हो चुका है, तो आप एक्साइटेड हो या फिर नहीं, लेकिन आज रॉ में इस वर्ल्ड्स कोलाइड को हाइप करने के लिए बहुत बड़ी चीज़ें होती है। तो वेल आपका इसके ऊपर क्या रिएक्शन है बताना। फिलहाल आज की वीडियो बस इतने से एंड में मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।